हेलो फ्रेंड्स, आज के हमारे इस वीडियो में हम sweet novembre movie की स्टोरी एक्सप्लेन करेंगे। मूवी शुरू होती है और हम नेल्सन को देखते हैं जो कि काफी वर्कोहलिक पर्सन होता है, यानी वो ज्यादातर अपने काम में ही बिजी रहता है। वो एक एडवर्टाइजिंग कंपनी में काम करता है और कंपनी में बेहतरीन परफॉर्मेंस के लिए उसने कई अवार्ड्स भी जीत रखे होते हैं। नेल्सन अपने काम में इतना बिजी रहता है कि वो अपने गर्लफ्रेंड को भी समय नहीं दे पाता है, जिस वजह से उन दोनों का बार बार झगड़ा होता रहता है, क्योंकि उसकी गर्लफ्रेंड चाहती है कि नेल्सन काम से थोड़ा ब्रेक ले और उसके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करे, पर नेल्सन ऐसा नहीं करता है। फिर वो अपने महंगे कार में बैठकर काम पर जाता है, जहां उसका फ्रेंड भी उससे काम से रेस्ट लेने के लिए कहता है, पर नेल्सन उसकी बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं देता है और उसे अपना रिसेंट प्रोजेक्ट दिखाता है। उसके बाद वो ऑफिस के बाहर देखने जाता है कि सभी ठीक से काम कर रहे हैं कि नहीं। तभी उसकी असिस्टेंट उसके पास आती है और उसे याद दिलाती है कि आज उसे लाइसेंस एग्जामिनेशन के लिए जाना है, नहीं तो अगले दिन उसका लाइसेंस सस्पेंड कर दिया जाएगा। जिसके बाद नेल्सन एग्जाम देने जाता है, जहां उसके साथ कई और भी लोग एग्जाम देने आए होते हैं। सबसे लास्ट में सारा डेनवर नाम की अजीब औरत एग्जाम देने आती है, जिसके हाथों में बहुत सारा सामान होता है और वो सीधा शॉपिंग करके एग्जाम देने आई होती है, जिस वजह से सभी का ध्यान उसके तरफ आ जाता है। सारा दिखने में भले ही थोड़ी अजीब होती है, पर वो अपने लाइफ को खुलकर जीती है और काफी इंजॉय करती है और उसका बिहेवियर भी थोड़ा बचकाना होता है। नेल्सन ने एग्जाम की तैयारी नहीं की होती है, इसलिए उसे समझ नहीं आ रहा होता है कि वो क्या लिखे, तो वो सारा से हेल्प मांगता है, पर एग्जामिनर उन्हें देख लेता है और नेल्सन को पनिशमेंट देने के बजाय वो सारा को पनिश कर देता है। वो उसका एग्जाम पेपर फाड़ देता है और तीस दिनों के बाद आने के लिए कहता है। जिसके बाद सारा नेल्सन को गुड लक कहती है और वहां से चली जाती है। एग्जाम खत्म हो जाने के बाद नेल्सन बाहर अपने कार के पास जाता है तो देखता है कि सारा उसके कार पर बैठी है। तो नेल्सन उसे कुछ पैसे देता है और उसके सेक्रेटरी से बात करके इस मैटर को सॉल्व करने के लिए कहता है, पर सारा कैश लेने से मना कर देती है। उसी वीक में जब नेल्सन एक्सरसाइज कर रहा होता है तब सारा उसके लोकेशन पर आती है और उसे नीचे मिलने के लिए बुलाती है। नेल्सन जब नीचे आता है तब सारा उसे उसके साथ राइड पर चलने के लिए कहती है, क्योंकि नेल्सन के वजह से ही वो अपना एग्जाम नहीं दे पाई थी। पर नेल्सन उसके साथ जाने से मना कर देता है, जिसके बाद सारा वहाँ सीन क्रिएट करने लगती है, जिस वजह से मजबूरी में नेल्सन को उसके साथ जाना पड़ता है। जब ये कार में होते तब सारा उसे अपना इंट्रोडक्शन देती है और उसे ऑकलैंड की तरफ चलने के लिए कहती है, जो कि उनके करंट लोकेशन से थोड़ी ही दूर होता है। वहां पहुंचने पर सारा विग पहनती है और बिल्डिंग के अंदर चली जाती है। उसके जाने के कुछ मिनटों के बाद वहां अलार्म बजने लगता है। उसी वक्त सारा एक बैग के साथ बाहर आती है, जिसके अंदर दो छोटे पपीज होते हैं। नेल्सन के पूछने पर वो बताती है कि इन पर एक्सपेरिमेंट होने वाले थे, इसलिए वो इन्हें बचा रही है। फिर सारा का घर आ जाता है और वो नेल्सन को भी घर के अंदर आने के लिए कहती है, पर नेल्सन उसकी वजह से काफी परेशान हो गया होता है, इसलिए वो घर के अंदर नहीं जाता है। इससे सारा को बुरा लगता है और वो कल फिर से कॉल करने की धमकी देती है। जिसके बाद नेल्सन गुस्से में अपने कार से उतरता है और उसके साथ घर के अंदर जाता है। पपीज को सेफ जगह पर रखने के बाद सारा कॉफी बनाती है और नेल्सन की मदद करती है उसके अंदर की कमी को दूर करने में, पर नेल्सन उसका ही मजाक बनाने लगता है। लेकिन सारा फिर भी तैयार होती है उसकी मदद करने के लिए, पर इसके लिए उसे काम से महीने भर की छुट्टी लेके उसके यहाँ उसके साथ रहना होगा। लेकिन नेल्सन ये कह के उसके ऑफर को ठुकरा देता है कि उसकी एक गर्लफ्रेंड है और ये कहकर वो वहां से चला जाता है।
अगले दिन हम नेल्सन को एक नए क्लाइंट के सामने एडवर्टाइजिंग की प्रेजेंटेशन देते देखते हैं, जो क्लाइंट दिखने में थोड़ा फनी होता है। उसे ये एडवर्टाइजिंग आइडिया पसंद नहीं आता है और वो इसे ना कह देता है, जिसके बाद नेल्सन और उस क्लाइंट के बीच गर्मा गर्मी शुरू हो जाती है क्योंकि नेल्सन उसके प्रोडक्ट को कचरा कह देता है। नेल्सन के इस बिहेवियर से उसका बॉस काफी गुस्सा होता है और वो नेल्सन को काम से छुट्टी लेके कहीं वेकेशन पर जाने का ऑफर देता है, पर नेल्सन इस ऑफर को ठुकरा देता है, जिसके बाद उसका बॉस उसे जॉब से ही निकाल देता है। नेल्सन जब अपने घर पर जाता है तो वहां भी उसके बिहेवियर की वजह से उसकी गर्लफ्रेंड उसे छोड़ के चली जाती है। अगले दिन नेल्सन काफी ड्रिंक करना शुरू करता है, तभी उसके दरवाजे की घंटी बजती है और दरवाजे पर उसके लिए डिलीवरी होता है, जिसके अंदर वही पपीज होते हैं जिसे सारा ने बचाया था। जिसके बाद नेल्सन तुरंत ही उन पपीज को लौटाने के लिए सारा के अपार्टमेंट में पहुंचता है। इसके लिए सारा एक्साइटेड होती है क्योंकि उसे पता होता है कि नेल्सन इन पपीज को लौटाने जरूर आएगा। सारा नेल्सन के हाथों पर चोट देखती है जो उसे ड्रिंक करते वक्त लग गया था, तो वो उस पर दवा लगा के पट्टी बांध देती है। इसी दौरान नेल्सन उसे अपने होपलेस सिचुएशन के बारे में बताता है, जिसके बाद सारा उसे उसके ऑफर के बारे में याद दिलाती है कि वो उसके साथ पूरा नवंबर रह सकता है। फिर सारा धीरे धीरे उसके शर्ट को खोलती है और फिर उसके पास से चली जाती है। इसी बीच नेल्सन सिर्फ एक रात सारा के साथ रहने का डिसाइड करता है। फिर वो सारा के पास जाता है और उसे किस करने लगता है, पर जब सारा उसे थोड़ा स्लो चलने के लिए कहती है तब नेल्सन गुस्सा हो जाता है और वो सारा के घर से जाने लगता है। सारा भी उसके पीछे पीछे जाती है और तब नेल्सन उससे पूछता है कि वो उसकी मदद क्यों कर रही है, लेकिन सारा उसे कुछ नहीं बताती है। कुछ देर के बाद इन दोनों के बीच सब कुछ ठीक हो जाता है और हम दोनों को साथ में रोमांटिक पल एंजॉय करते हुए देखते हैं, पर इस बार इनके बीच जो कुछ भी हो रहा होता है वो धीरे धीरे होता है। अगले सुबह नेल्सन उठता है और कलरफुल पैंट पहनकर अपने फ्रेंड को कॉल करता है। सारा ये चीज देखती है तो वो कॉल को कट कर देती है और उसे नए तरह के कपड़े पहनने के लिए देती है। कुछ वक्त के बाद सारा का नेबर चेज उससे मिलने के लिए आता है और ऐसा दिखाता है कि सारा और उसके बीच कुछ चल रहा है। ये चीज जब नेल्सन देखता है तो वो नई जॉब ढूंढने के लिए बाहर चला जाता है। बाहर जाके वो देखता है कि उसके पुराने कपड़े एक भिखारी ने पहन रखे जिसे सारा ने फ्री में ही दे दिया था। ये देख के नेल्सन को गुस्सा आ जाता है, पर सारा उसे कन्विंस करने की कोशिश करती है कि वो उसके साथ घर के अंदर चले और उसके साथ टाइम स्पेंड करे, लेकिन नेल्सन अपने काम और कैरियर को लेकर जिद्दी होता है और हमेशा की तरह काम करना चाहता है, इसीलिए सारा नेल्सन के कहने पर उसे छोड़ के चली जाती है। पर बाद में नेल्सन उससे माफी मांगता है और उसके साथ सिर्फ एक दिन रहने का वादा करता है। जिसके बाद ये दोनों कई तरह की चीजें साथ में करते हैं और वो सारा को देखता है कि वो छोटे छोटे बातों पर भी खुश हो जाती है। ये देखने के बाद नेल्सन उससे पूछता है कि वो अपनी जिंदगी ऐसे क्यों जी रही है। तब सारा उसे बताती है कि वो पेट स्टोर पर काम करती थी, पर उसने उस काम को छोड़ दिया क्योंकि उसे उसमें मजा नहीं आ रहा था। इसका मतलब सारा को जिस काम में मजा आता है वो वही काम करती है। अगले दिन सारा नेल्सन के आंखों पर पट्टी बांध देती है और वो खेलना शुरू करते हैं, जिसमें नेल्सन काफी बार गिरता है। खेलने के बाद नेल्सन बताता है कि वो आज रात यहाँ से चला आएगा। उसी समय वो दोनों साथ में डिनर करते हैं और सारा बताती है कि जो भी वो नेल्सन के साथ कर रही है वो सब उसने दूसरे आदमी के साथ भी किया है, पर सिर्फ उसकी मदद करने के लिए। इसके बाद नेल्सन वापस अपने घर आ जाता है और जो बातें सारा ने उसे कही थी कि वो फिर से अपने बोरिंग लाइफ को जीने लगेगा, तो ठीक नेल्सन वैसा ही अपने लाइफ को जीने लगता है। फिर वह सारा की वेबसाइट को विजिट करता है और उसे पता चलता है कि सारा ने अपने बारे में सच कही थी, जिसके बाद वो सारा के पास आने से खुद को नहीं रोक पाता है और उसके पास जाके उसे किस करता है। इसके बाद सारा उसे कहती है कि तुम वही करोगे जो मैं कहूंगी, और साथ में दोनों लोकल ट्रेन में ट्रैवल करते हैं। बाद में नेल्सन अपने फ्रेंड से बात करता है जो उससे उस लड़की के बारे में पूछता है जिसके साथ वो अभी काफी टाइम स्पेंड कर रहा है, पर नेल्सन उसे सारा के बारे में ज्यादा बातें नहीं बताता है।
इसके बाद ये एबनर नाम के बच्चे से मिलते हैं, जिसके साथ सारा का क्या रिश्ता है वो हमें आगे पता चलेगा। ये दोनों एबनर के रोबोट बोट रेस में उसका सपोर्ट करने जाते हैं, जिसमें एबनर के जीतने के लिए नेल्सन उस आदमी को टॉय सबमरीन गिफ्ट देता है जो इस रेस को करवा रहा था, जिसके कारण एबनर इस रेस को जीत जाता है और वो काफी खुश होता है। रात में नेल्सन और सारा अपने लाइफ के बारे में बात करते हैं, जहां नेल्सन अपने फादर के बारे में बताता है कि वो वैक्यूम क्लीनर और लाइफ इंश्योरेंस घर घर जाकर बेचा करते थे और हर रात वो अपने आप को रूम में लॉक करके ओल्ड म्यूजिक सुना करते थे क्योंकि वो सिंगर बनना चाहते थे। उसी वक्त सारा सोचती है कि एक दिन वो नेल्सन को भी गाना गाते सुनेगी। अगले सीन में हम सारा और नेल्सन को एबनर के साथ लंच करते हुए देखते हैं, तभी वहां पर नेल्सन का फ्रेंड आ जाता है जो नेल्सन को सारा के साथ देख लेता है। यहाँ से फिर ये दोनों नेल्सन के घर पर जाते हैं, जहाँ ये थोड़ा डांस भी करते हैं। ऐसे ही फिर दिन बीतते जाते हैं और ये दोनों एक हैप्पीएस्ट कपल की तरह टाइम स्पेंड करते रहते हैं। एक दिन जब सारा और नेल्सन साथ में नहा रहे होते हैं, तभी सारा का पड़ोसी बिना नॉक किए ही घर के अंदर आ जाता है, जिससे नेल्सन को थोड़ा गुस्सा आ जाता है। पड़ोसी उन दोनों को आज शाम साढ़े आठ बजे डिनर के लिए इन्वाइट करने आया था। फिर कुछ समय के बाद ये दोनों तैयार होकर पड़ोसी के घर पर डिनर के लिए जाते हैं। वहां जाकर नेल्सन देखता है कि वो आदमी असल में ट्रांसजेंडर है। यही कारण है कि सारा उसके साथ इतनी कंफर्टेबल है। जब ये साथ में बैठ के डिनर कर रहे होते हैं तब नेल्सन थोड़ा डिस्ट्रैक्ट फील करता है। वो फिर टीवी देखने जाता है, तब पड़ोसी उसके पास आके उससे बातें करने की कोशिश करता है और यहाँ नेल्सन को पता चलता है कि ये लेडी मैन चेज है, जो कि उसका कॉम्पिटिटर एडवर्टाइजर है, जिसके बारे में नेल्सन सुनना भी पसंद नहीं करता है। उसी वक्त फोन बजती है तो सारा फोन को उठा के कॉल को पिक करती है। फोन पर बात करने के बाद वो पूरी तरह से अपसेट हो जाती है और वहां से चली जाती है। अब सारा अपसेट होकर क्यों चली गई इसके बारे में चेज को पता होता है, पर वो नेल्सन को कुछ नहीं बताता है। नेल्सन फिर सारा के पास जाता है और उससे अपसेट होने का कारण पूछता है, पर सारा इस बात को इग्नोर करने की कोशिश करती है नेल्सन को किस करके। नेल्सन सोचता है कि सारा अभी अच्छा फील नहीं कर रही है, इसलिए वो अभी इस बात को छोड़ देता है। अगले दिन नेल्सन रेडी होके एडगर के साथ मीटिंग अटेंड करने जाता है, जो कि बहुत ही बड़े फॉर्म का मालिक होता है, क्योंकि नेल्सन को नई जॉब चाहिए होती है। लेकिन सारा इससे खुश नहीं होती है क्योंकि उनके एक महीने का डील अभी खत्म नहीं हुआ था। वही एडगर नेल्सन को जॉब देने के लिए तैयार हो जाता है, पर तभी वेट्रेस से गलती हो जाती है तो एडगर उसे बहुत डांटता है, जिस वजह से वेट्रेस रोने लगती है। ये चीज नेल्सन को पसंद नहीं आती है और बॉस द्वारा बहुत पैसे देने के बाद भी वो इस जॉब को ठुकरा देता है। फिर वो सारा के पास फूलों का गुच्छा लेकर आता है और उसे सारी बात बताता है, जिसके बाद ये दोनों साथ में घर जाते हैं और हम इन्हें साथ में सोते हुए देखते हैं। बाद में सारा नेल्सन को बताती है कि वो thanks giving पर अपने फैमिली को इन्वाइट नहीं करने वाली है, पर इसके पीछे का कारण वो नेल्सन को नहीं बताती है। उसी वक्त बाहर से कोई बेल बजाता है और हम नेल्सन को देखते हैं जो किसी को एक पपी दे देता है क्योंकि उसने इसे अडॉप्ट किया होता है। उसी समय नेल्सन को पता चलता है कि एबनर सारा का पड़ोसी है, जो नेल्सन को सुझाव देता है कि वो उसे अडॉप्ट कर ले, पर नेल्सन मना कर देता है। हालांकि वो उसे कहता है कि वो फादर सन डे पर जरूर आएगा। तभी उसकी नजर सारा के अपार्टमेंट में पड़ती है और उसे कुछ एहसास होता है। वो तुरंत सारा के अपार्टमेंट में जाता है, जहां सारा को देखकर ऐसा लगता है कि वो बीमार है, पर वो ये नेल्सन से छुपा रही होती है। नेल्सन सारा के पास आके अपने मोबाइल और घड़ी को पानी में फेंक देता है उसे दिखाने के लिए कि वो बदल गया है, और वो उससे शादी के लिए पूछता है, पर सारा उसे कोई जवाब नहीं देती है और अपने आप को रूम में बंद कर लेती है। नेल्सन दरवाजा तोड़ के अंदर जाता है, जहां सारा की तबीयत खराब होती है। वो सारा से इसके बारे में पूछता है, पर सारा उल्टा उस पर ही गुस्सा होने लगती है और इस समय वो सीढ़ियों से नीचे गिर जाती है।
अगले सीन में हम सारा को हॉस्पिटल में एडमिट देखते हैं, जहां उसकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब होती है। चैज नेल्सन को एक्सप्लेन करता है कि कैसे सारा ने सालों पहले अपना ट्रीटमेंट बंद कर दिया था, जिस वजह से उसकी बीमारी पूरे शरीर में फैल गई। वो नेल्सन को यह भी बताता है कि सारा उसे काफी पसंद करती है और वो पहला लड़का है जो उसके साथ एक महीने तक रहा। आगे चेज कहता है कि सारा हर दिन ऐसे जीती है मानो ये उसका आखिरी दिन हो। इसके बाद नेल्सन सारा के पास आता है और उसे उसके अपार्टमेंट में ले जाता है। सारा जब चैज की मदद से नहा रही होती है तब वो नेल्सन को चले जाने के लिए कहती है। तभी वो छोटा बच्चा उसके पास आता है जिसके साथ नेल्सन उसके स्कूल में उसके स्पीच में शामिल होने जाता है। वहां से नेल्सन अपने घर पर चला जाता है और उन पलों को याद करने लगता है जिसे उसने सारा के साथ बिताया था। अगले सीन में हम सारा और चेज को देखते हैं, जहां चेज सारा की मदद कर रहा होता है thanks giving के लिए खाना बनाने में। उसी वक्त वो नेल्सन के बारे में बात करता है। तब सारा बताती है कि वो नेल्सन को पसंद करती है, लेकिन अपने भले के लिए वो नेल्सन को दोबारा नहीं देखना चाहती है क्योंकि वो डर रही है कि ये उसे हर्ट करेगा। पर चेज उसे समझाता है और कहता है कि उसे नेल्सन के साथ रहना चाहिए, इससे उसे अच्छा लगेगा। Thanks giving के दिन नेल्सन विंडो से सारा के घर में घुसता है और मैरी क्रिसमस कह के पूरे फैमिली को सरप्राइज करता है। इसके बाद पूरी फैमिली बाहर चली जाती है ताकि नेल्सन और सारा साथ में टाइम स्पेंड करे। वहीं नेल्सन ने सारा के लिए बहुत सारे गिफ्ट लाए होते हैं जिन्हें देख के सारा बहुत ही खुश होती है और हंसने लगती है। लास्ट में नेल्सन उसे सबसे बेस्ट गिफ्ट देता है जो कि वही पपी होता है जिन्हें इन्होंने दूसरों को दे दिया था। बाद में नेल्सन सारा के लिए गाना भी गाता है जिसे सुनकर सारा को काफी हंसी आती है। लास्ट में नेल्सन सारा को अपने घर पर ले जाता है जहां उसने नवंबर महीने के सारे कैलेंडर को खरीद रखा था। वहां वो सारा से कहता है कि वो उससे बहुत प्यार करता है और इस बात को कोई नहीं बदल सकता है। इसके बाद ये एक दूसरे को किस करते हैं और साथ में रात बिताते हैं। अगली सुबह सारा जल्दी उठती है और यहाँ से जाने के लिए तैयार होती है ताकि वो नेल्सन के लाइफ से चली जाए और नेल्सन उसे भूल कर आगे बढ़े। लेकिन नेल्सन उसके पीछे जाता है और उसे कहता है कि सारा ही वो आदमी है जिसे वो अपने लाइफ में चाहता है। पर सारा उसे फिर से समझाती है कि वो किसी और वुमेन के साथ अपनी लाइफ बिताए और प्यार करे। सारा की बातों से यह स्पष्ट हो जाता है कि वो नेल्सन से प्यार करती है, लेकिन वो नेल्सन के लाइफ के बारे में अच्छा सोच करके ये सब कर रही होती है। फिर सारा नेल्सन की आंखों पर पट्टी बांधती है और उसे किस करके वहां से चली जाती है। उसके जाने के बाद नेल्सन अपने आंखों से स्कार्फ हटाता है और उसे स्मेल करता है और स्टोरी यहीं पर खत्म हो जाती है। इस मूवी की I M D B rating है six point seven. So friends, अगर आपको हमारी एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा और ऐसी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।